हेलो बच्चों, CLASS7 Mathematics Chapter2 Fractions and Decimals Part10। आज का हमारा टॉपिक है डिवीजन ऑफ डेसिमल्स। सबसे पहले हम डिवीजन बाय 10, 100 और 1000 पढ़ेंगे। तो उसके लिए एक एग्जाम्पल लेते हैं। मान लीजिए मैंने लिया है 31.25, इसे मैं 10 से डिवाइड करती हूँ। तो जब हम 10 से डिवाइड करेंगे तो 31.25 को मैं लिख सकती हूँ 3125 अपॉन 100, क्योंकि यहाँ पर 2 प्लेसेस ऑफ डेसिमल है तो वो डिवाइड बाय 100 बन जाएगा। और अगले स्टेप में ये जो डिवाइड बाय 10 है वो मल्टीप्लाई बाय 1 बाय 10 बन जाएगा, क्योंकि हमने जब, अ, रूल पढ़ा था डिवीजन का ऑफ फ्रैक्शंस, तो मैंने बताया था ना जब भी डिवीजन होता है फ्रैक्शंस में तो उसे मल्टीप्लाई बाय द रेसिप्रोकल करना पड़ता है, तो इसलिए हम मल्टीप्लाई बाय 1 बाय 10 करेंगे। और जब ये मल्टीप्लाई होगा ये बनेगा 3125 अपॉन 1000। अब यहाँ 1 के पीछे 3 जीरोज है, यानी कि हमें 3 प्लेस ऑफ डेसिमल लगाना पड़ेगा, तो ये बन जाएगा 3.125। अब इसी नंबर को मान लीजिए हम 100 से डिवाइड करते हैं, तो जब आप 100 से डिवाइड करोगे तो ये 3125 बाय 100 डिवाइड बाय 100 है, तो अगले स्टेप में वो मल्टीप्लाई बाय 1 बाय 100 बन जाएगा। So it will become 3125 upon 10,000। यहाँ पे 4 प्लेसेस ऑफ डेसिमल आएंगे क्योंकि 1 के पीछे 4 जीरोज है ना, तो ये बन जाएगा 0.3125। अब इसी को हम 1000 से डिवाइड कर लेते हैं, तो 3125 upon 100 divided by 1000, it will become 3125 by 100 multiplied by 1 by 1000। तो ये बनेगा 3125 अपॉन 1 लाख, क्योंकि यहाँ 1 के पीछे 5 जीरोज हैं तो will have 5 places of decimals, तो आपका आंसर मिलेगा 0.03125। तो यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं कि जब हमने 10 या 100 या 1000 से डिवाइड किया तो नंबर्स में कोई चेंज नहीं आता है, सिर्फ डेसिमल की प्लेस चेंज हो जाती है। जब हमने 10 से डिवाइड किया decimal, decimal 1 place left की ओर शिफ्ट हो गया। जब हमने 100 से डिवाइड किया डेसिमल 2 प्लेसेस लेफ्ट की ओर शिफ्ट हो गया। इसी तरह से जब हमने 1000 से डिवाइड किया तो डेसिमल 3 प्लेस शिफ्ट हो गया। That means while dividing a number by 10, 100 और 1000, the digits of the number and the quotient are the same, but the decimal point in the quotient shifts to the left by as many places as there are zeros over 1. 1 के पीछे जितने zeros हैं उतने decimal places वो शिफ्ट हो जाता है। जैसे मान लीजिए आपने एक, एक और एग्जाम्पल ले लिया, 25.98 डिवाइडेड बाय 10, तो यहाँ 10 से डिवाइड कर रहे हो मतलब डेसिमल एक प्लेस आगे शिफ्ट होगा, तो ये बन जाएगा 2.598।
Now let us see division of a decimal number by a whole number. अगर आपको किसी डेसिमल को होल नंबर से डिवाइड करना है तो उसके लिए मैंने एक एग्जाम्पल लिया है। मान लीजिए 6.4 को मैं 4 से डिवाइड कर रही हूँ, तो 6.4 को मैं क्या लिख सकती हूँ? I can write it 64 by 10, क्योंकि वन प्लेस ऑफ डेसिमल है तो वह डिवाइड बाय 10 बन जाएगा। तो 64 by 10 is divided by 4, और जब डिवाइड बाय 4 है तो इसे हम मल्टीप्लाई बाय 1 बाय 4 लिख सकते हैं। तो it will become 64 into 1 upon 10 into 4। हम इसे सेपरेट कर देते हैं, 1 बाय 10 को अलग कर देते हैं, 64 बाय 4 कर देते हैं। ये 1 बाय 10 हमने इसलिए अलग किया ताकि हम डेसिमल प्लेसेस आंसर में लगा सकें। तो 1 बाय 10 निकाल दिया तो यहाँ 64 बाय 4 बचा। 64 को जब हम 4 से डिवाइड करते हैं हमें मिलता है 16। 16 इंटू 1 बाय 10 का मतलब क्या हुआ? 16 अपॉन 10, तो इट विल बिकम 1.6। या हम कह सकते हैं कॉमन लैंग्वेज में कि 64 को 4 से डिवाइड कर दो और एक प्लेस का डेसिमल लगा दो। चलो एक एग्जाम्पल और लेते हैं। मान लीजिए आपके पास है 12.96, इसे आपने 4 से डिवाइड किया, तो जब आप 12.96 को फ्रैक्शन फॉर्म में लिखते हो तो आप लिखोगे 1296 अपॉन 100। इसे डिवाइड बाय 4 किया तो अगले स्टेप में वो मल्टीप्लाई बाय 1 बाय 4 बन जाएगा। तो इसमें हम 1 बाय 100 को अलग कर लेंगे और 1296 को 4 से डिवाइड करेंगे। अब यहाँ 1 बाय 100 है और 1296 बाय 4, तो 1 बाय 100 को हमने वैसे ही रखा क्योंकि हम उसे डेसिमल के लिए यूज़ करेंगे। तो 1296 को जब हम 4 से डिवाइड करते हैं हमें मिलता है 324, और 1 बाय 100 है मतलब 324 अपॉन 100 का काम करेगा वो, तो इट विल बिकम 3.24, क्योंकि 100 में दो जीरोज है ना, तो टू प्लेसेस ऑफ डेसिमल्स। तो इसमें हमने देखा कि 1296 को हमने 4 से डिवाइड किया, 324 मिला, उसमें हमने दो प्लेस ऑफ डेसिमल लगा दिया। तो जब भी आप नंबर को, डेसिमल नंबर को होल नंबर से डिवाइड कर रहे हो तो आप क्या कर रहे हो, सिंपली उन नंबर्स को डिवाइड कर रहे हो और जित-, जितने प्लेस का डेसिमल है उतने प्लेस का हम डेसिमल लगा देते हैं। The next, now let us start exercise 2.7. Question number 1, find. First part, we have to divide 0.4 by 2. जब हम 4 को 2 से डिवाइड करते हैं तो हमें क्या मिलता है, 2 मिलता है ना। तो जब हम 0.4 को 2 से डिवाइड करेंगे तो हमें 0.2 मिलेगा क्योंकि 1 प्लेस ऑफ डेसिमल चाहिए। अब 0.35 डिवाइडेड बाय 5, 35 को 5 से डिवाइड करते तो 7 मिलता है, लेकिन यहाँ 2 प्लेस ऑफ डेसिमल है, so your answer will be 0.07। Third part we have 2.48 divided by 4। तो जब हम 248 को 4 से डिवाइड करते हैं तो हमें मिलता है 62, लेकिन 2 प्लेस ऑफ डेसिमल है ना, तो आंसर विल बी 0.62।
इसी तरह से 65.4 को जब हम 6 से डिवाइड करते हैं तो हमें आंसर मिलता है 10.9। 651.2 डिवाइडेड बाय 4, इसमें भी हम 6512 को 4 से डिवाइड करेंगे और जो भी आंसर आएगा उसमें 1 प्लेस ऑफ डेसिमल लगाएंगे। जब हम डिवाइड करते हैं तो हमें आंसर मिलता है 162.8। 14.49 को 7 से डिवाइड करेंगे तो आपको मिलेगा 2.07। 3.96 को 4 से डिवाइड करेंगे तो आपको मिलेगा 0.99, क्योंकि 396 को जब 4 से डिवाइड करते हो तो 99 मिलता है, 2 प्लेस ऑफ डेसिमल है तो 0.99 बन गया। इसी तरह से 0.80 को आप 5 से डिवाइड करेंगे तो आपको आंसर मिलेगा 0.16, क्योंकि 80 को 5 से डिवाइड करने पर 16 आता है and 2 place of decimal है तो it will become 0.16। Question number 2, find 4.8 divide by 10। इसमें हम देख रहे हैं डिवाइड बाय 10, और मैंने आपको बताया था ना डिवाइड बाय 10 में हमें डिवीजन करने की जरूरत नहीं पड़ती है, सीधे डेसिमल एक प्लेस लेफ्ट की ओर शिफ्ट कर दो। तो जब हम 4.8 को 10 से डिवाइड करते हैं तो आपका आंसर मिलता है 0.48, डेसिमल 1 प्लेस शिफ्ट हो चुका। इसी तरह से 52.5 को जब हम 10 से डिवाइड करते हैं हमको आंसर मिलता है 5.25। 0.7 को 10 से डिवाइड करेंगे, यहाँ पहले ही एक डेसिमल है लेकिन डेसिमल हमें एक प्लेस और आगे शिफ्ट करना है तो ये बन जाएगा 0.07। 33.1 divide by 10 it will become 3.31। इसमें जस्ट हमको डेसिमल एक एक प्लेस लेफ्ट की ओर शिफ्ट करना है, क्योंकि डिवाइड बाय 10 में हमें सिर्फ डेसिमल एक प्लेस आगे बढ़ाना होता है। तो इसमें अगले में 272.23 डिवाइड बाय 10 डेसिमल एक प्लेस लेफ्ट की ओर शिफ्ट हो जाएगा और आंसर मिलेगा 27.223। इसी तरह से सिक्स्थ पार्ट में 0.56 डिवाइडेड बाय 10, इसमें भी डेसिमल 1 प्लेस शिफ्ट करेंगे तो you will get the answer 0.056। Seventh part 3.97 divided by 10, decimal 1 place shift कर देंगे and the answer will be 0.397। Question number 3, इसमें आपको 100 से डिवाइड करना है। जब हम 100 से डिवाइड करते हैं हम क्या करते हैं, 2 प्लेसेस लेफ्ट की ओर शिफ्ट कर देते हैं। First part we have 2.7 divide by 100, decimal 2 places left की ओर शिफ्ट करेंगे तो हमें आंसर मिलेगा 0.027। 0.3 डिवाइड बाय 100, इसमें भी 2 प्लेसेस शिफ्ट करेंगे सो यूल गेट 0.003।
Zero point seven eight divide by hundred, इसमें भी टू प्लेसेस शिफ्ट कर देंगे तो will get answer zero point zero zero seven eight. Fourth part में four hundred thirty two point six divided by hundred, इसमें भी डेसिमल टू प्लेसेस लेफ्ट की ओर शिफ्ट होगा तो आंसर आएगा four point three two six. Fifth part में टू थ्री पॉइंट सिक्स मतलब twenty three point six divided by hundred, decimal दो प्लेस शिफ्ट कर देंगे लेफ्ट की ओर, so your answer will be zero point two three six. Next is ninety eight point five three divided by ten, इसमें भी डेसिमल दो प्लेस लेफ्ट की ओर शिफ्ट हो जाएगा तो आपको आंसर मिलेगा zero point nine eight five three. Question number four, इसमें आपको थाउजेंड से डिवाइड करना है। जब हम थाउजेंड से डिवाइड करते हैं तो डेसिमल तीन प्लेस लेफ्ट की ओर शिफ्ट होता है। तो इसमें शुरू करते हैं। Seven point nine divided by one thousand, decimal तीन प्लेस लेफ्ट की ओर शिफ्ट हो जाएगा तो आपको मिलेगा zero point zero zero seven nine, क्योंकि यहाँ पे डेसिमल से पहले एक ही नंबर था ना, सिर्फ एक ही सेवन था, तो तीन प्लेसेस लाने के लिए हमने ज़ीरो ज़ीरो लगाए। इसी तरह से ट्वेंटी सिक्स पॉइंट थ्री को जब हम थाउजेंड से डिवाइड करेंगे you will get zero point zero two six three. Twenty six दो डिजिट तो है ही, एक ज़ीरो और लगा दिया तो ये बन गया zero point zero two six three. Thirty eight point five three divided by one thousand, इसमें भी हम डेसिमल तीन प्लेस लेफ्ट की ओर शिफ्ट करेंगे तो हमें आंसर मिलेगा zero point zero three eight five three. Next is one hundred twenty eight point nine divided by one thousand, इसमें जब हम डेसिमल तीन प्लेस शिफ्ट करेंगे तो आंसर मिलेगा zero point one two eight nine, क्योंकि यहाँ पर तीन डिजिट थे, वन हंड्रेड ट्वेंटी एट था ना, तीन डिजिट था, तो हमने तीन प्लेस आगे शिफ्ट कर दिया तो वो स्टार्टिंग में डेसिमल आ गया, तो ये बन गया zero point one two eight nine. Fifth part में आपके पास है zero point five divided by one thousand, इसमें डेसिमल तीन प्लेस जब हम शिफ्ट करेंगे लेफ्ट की ओर तो आपका आंसर मिलेगा zero point zero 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 five. Question number five, find first part seven divided by three point five. अब हमें इसे डेसिमल से डिवाइड करना है तो इस डेसिमल पॉइंट को रिमूव करना पड़ेगा, तो इस सेवन को हम क्या लिख सकते हैं, हम लिख सकते हैं इसको सेवन पॉइंट ज़ीरो। तो सबसे पहले हम इसे फ्रैक्शन फॉर्म में लिख लेते हैं। Seven divided by three point five can be written as seven upon three point five और seven can be written as seven point zero upon three point five. दोनों में वन प्लेस ऑफ डेसिमल है तो हमने डेसिमल हटा दिया, तो ये बना सेवेंटी बाय थर्टी फाइव। जब हम सेवेंटी को थर्टी फाइव से डिवाइड करते हैं हमें आंसर मिलता है टू।
अब सेकेंड पार्ट में हमारे पास है thirty six divided by zero point two. इसमें भी हमें थर्टी सिक्स को थर्टी सिक्स पॉइंट ज़ीरो बनाना पड़ेगा क्योंकि हमें डेसिमल रिमूव करना है ना। तो हम लिखेंगे thirty six point zero upon zero point two. इसमें भी दोनों में वन प्लेस ऑफ डेसिमल है, डेसिमल रिमूव हो जाएगा तो ये बनेगा three hundred sixty divide by two. अब थ्री सिक्सटी को जब हम टू से डिवाइड करते हैं हमें आंसर मिलता है one hundred eighty. Third part we have three point two five divided by zero point five. तो three point two five upon zero point five था, लेकिन हम डेसिमल के बाद और ज़ीरोज़ लगा सकते हैं, वो लास्ट के ज़ीरोज़ की कोई वैल्यू नहीं होती, इसलिए हम ज़ीरो पॉइंट फाइव को ज़ीरो पॉइंट फाइव ज़ीरो लिख सकते हैं ताकि ऊपर नीचे बराबर प्लेस ऑफ डेसिमल रहें, ताकि हम डेसिमल रिमूव कर सकें। तो three point two five upon zero point five zero लिख दिया, दोनों में दो दो प्लेस ऑफ डेसिमल है, डेसिमल अब हमने रिमूव कर दिया तो हमें मिलता है three hundred twenty five upon fifty. तो जब हम थ्री हंड्रेड ट्वेंटी फाइव को फिफ्टी से डिवाइड करते हैं हमें आंसर मिलता है six point five. Fourth is thirty point nine seven divided by zero point seven. अब हम इसे thirty point nine four divided by zero point seven zero लिख सकते हैं। जैसे पिछले पार्ट में भी हमने किया था, दोनों में इक्वल प्लेस ऑफ डेसिमल बनाने के लिए, इसमें भी ज़ीरो पॉइंट सेवन में वन प्लेस ऑफ डेसिमल ही था, टू प्लेस बनाने के लिए हमने ज़ीरो लगा दिया। अब ऊपर नीचे हम डेसिमल रिमूव कर देते हैं क्योंकि दोनों में दो दो प्लेस ऑफ डेसिमल है, हमने डेसिमल रिमूव कर दिया तो हमें मिलता है three zero nine four upon seventy. तो जब हम डिवाइड करेंगे हमें आंसर मिलेगा forty four point two. Next part is zero point five divided by zero point two five. अब इसमें ज़ीरो पॉइंट फाइव में वन प्लेस ऑफ डेसिमल है तो इसे हमें क्या लिखना पड़ेगा, zero point five zero. Yes, तो will write zero point five zero divided by zero point two five. Equal place of decimal बनाते हैं ना ताकि हम डेसिमल रिमूव कर सकें। तो इसमें भी अब जब डेसिमल रिमूव कर देंगे तो ये बन जाएगा फिफ्टी बाय ट्वेंटी फाइव। जब हम फिफ्टी को ट्वेंटी फाइव से डिवाइड करते हैं आंसर मिलता है two. Sixth part is seven point seven five divided by zero point two five. इसमें दोनों में ही टू प्लेस ऑफ डेसिमल है, इजीली हम लिख सकते हैं seven point seven five upon zero point two five. दोनों में दो दो प्लेस ऑफ डेसिमल है, दोनों का डेसिमल रिमूव कर दिया तो हमें आंसर मिलता है seven hundred seventy five upon twenty five. जब हम डिवाइड करेंगे आपको आंसर मिलेगा thirty one. Next is seventy six point five divided by zero point one five. अब इसमें सेवेंटी सिक्स पॉइंट फाइव में वन प्लेस ऑफ डेसिमल है ना, तो इसे हम लिखेंगे सेवेंटी सिक्स पॉइंट फाइव ज़ीरो ताकि दो प्लेस बन जाए, डिवाइडेड बाय ज़ीरो पॉइंट वन फाइव। दोनों में ही दो दो प्लेस ऑफ डेसिमल है, डेसिमल रिमूव कर देंगे तो ये बन जाएगा seven six five zero by fifteen, मतलब seven thousand six hundred fifty divide by fifteen. जब हम डिवाइड करेंगे हमको आंसर मिलेगा five hundred ten.
Next is 37.8 divided by 1.4. तो हम लिखेंगे 37.8 अपॉन 1.4, दोनों में ही वन वन प्लेस ऑफ डेसिमल है, डेसिमल रिमूव हो जाएगा तो हम लिखेंगे 378 अपॉन 14। जब हम 14 से डिवाइड करते हैं तो हमें आंसर मिलता है 27। Next is 2.73 divided by 1.3. तो हम 1.3 को 1.30 लिखेंगे ताकि दोनों में बराबर टू प्लेस ऑफ डेसिमल आ जाए। तो will write 2.73 upon 1.30। Decimal remove कर देंगे तो will get 273 divided by 130। Divide करने पर आंसर आपको मिलेगा 2.1। Question number 6. A vehicle covers a distance of 43.2 kilometer in 2.4 liters of petrol. How much distance will it cover in 1 liter of petrol? Distance covered is 43.2 kilometer and petrol used for it is 2.4 liters. So distance covered in 1 liter of petrol is 43.2 divided by 2.4. तो हम इसे अपॉन फॉर्म में मतलब 43.2 अपॉन 2.4 लिख देंगे और फिर हम डेसिमल रिमूव करेंगे तो ये बन जाएगा 432 अपॉन 24 और डिवाइड करने पर आपको आंसर मिलेगा 18। That means 1 litre of petrol can cover 18 kilometres of distance. So this completes your exercise. आपकी एक्सरसाइज कंप्लीट हो गई है और आपका चैप्टर भी कंप्लीट हो गया है। So we have completed chapter 2. अपने अगले वीडियो में मैं चैप्टर 3 स्टार्ट करूंगी। Until then, bye.